Hello everyone, a very good morning once again. Welcome to Agriculture Adda247. Agriculture Adda247 के इस यूट्यूब चैनल पर फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। तो गाइज आज का ये जो सेशन है संकल्प, ये आपका क्लास फोर है। So let's go ahead and start today session. आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। ओके, सबसे पहले तो मैं यही कहूंगा कि Adda247 का मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। ढेर सारे सब्जेक्ट वाइज क्विजेस आपको मिलते हैं यहाँ पर कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट, उसको अटेम्प्ट कीजिए। प्लस 27 तारीख को, ठीक है, 27 को एक ऑल इंडिया मॉक टेस्ट होने वाला है IBPS AFO के मेंस के लिए, तो उसको यहाँ पर उसके लिए रजिस्ट्रेशन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जब वो एक्टिव हो जाएगा मैं आपको बता दूं, बता दूंगा, ध्यान रखिएगा, बस आपको उसको अटेम्प्ट करना है, ठीक है। Very good morning Smriti, Jaspreet, Mayur, Narottam, welcome to the session. And भाई अगर आप नए हो चैनल पर then don't forget to subscribe to Agriculture Adda247 YouTube channel. और जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे, टेलीग्राम चैनल का नाम भी एग्रीकल्चर Adda247 है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number one, who is known as the father of weed science? Okay, so आज के क्वेश्चंस एग्रोमेटियोरोलॉजी से हैं, एंटोमोलॉजी से हैं, ठीक है, एंड uh, थोड़ा एग्रोनॉमी से भी है। Okay, so easy to moderate. Agrometeorology के ऑब्वियसली आपको इजी मिलेंगे, ठीक है, uh, थोड़ा सा एंटो में मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन आप कह सकते हो, ठीक है। सो लेट्स गो अहेड और देखते हैं कि कितने लोग कितना सही करते हैं। आज एक चीज और करना है, क्लास के एंड पे मुझे बताना है कि टोटल 40 क्वेश्चन है और 40 में से कितने सही हुए। Very good morning humanity, hello Mukesh, welcome to the session. Very good morning Ashutosh, ठीक है, 40 से कितने सही हुए मुझे लास्ट में बताना, देखते हैं कि यार कितना एक्यूरेसी है आप लोगों का। ओके चलो, आ, विकी अभी तक तो ऐसा कोई न्यूज नहीं है मेरे पास, मैं एक बार चेक करके आपको आ, बताता हूं, ठीक है। चलो, who is known as the father of weed science? Already आप लोग आंसर दे चुके हो। Very good morning Vishu, the right answer here is Jethro Tull. क्या होगा? Jethro Tull is the right answer. Number two, the harmful effect that one plant has on another via the production of chemicals is known as dash. ठीक है, जब भी एक प्लांट कोई केमिकल प्रोड्यूस करता है और उसके वजह से दूसरे प्लांट को नुकसान पहुंचता है तो उसको हम क्या कहते हैं? हेट्रोलेर्जॉन, एलोमोन, एलिलोपैथी, एंटीजेनोटिक्स या नन ऑफ the above. Vicky अगर ऐसा कुछ हुआ है तो फिर मुझे कंफर्म करना पड़ेगा, बिना इन्फॉर्मेशन के मैं इस चीज को ये नहीं बता सकता हूँ कि क्या हुआ है, एक बार मुझे कंफर्म करना पड़ेगा तभी मैं बता पाऊंगा, ठीक है। Very good morning, good morning, ठीक है। Allelopathy, very good. So allelopathy क्या है? सो बेसिकली एक प्लांट ना कुछ इस तरह के प्लांट टॉक्सिन्स या फिर कुछ इस तरह के कंपाउंड्स, केमिकल्स प्रोड्यूस करता है जिसको हम एलिलोकेमिकल्स कहते हैं, ठीक है। ये एलिलोकेमिकल्स क्या करते हैं, दूसरे प्लांट को नुकसान पहुंचाते हैं। जैसे अगर आप यूकेलिप्टस के नीचे कोई फील्ड क्रॉप लगाओगे तो उसका ग्रोथ इनहिबिट होता है, सोरगम एलिलोपैथिक इफेक्ट दिखाता है, ठीक है। आ, सो इस तरह के अलग अलग एलिलोपैथिक इफेक्ट हैं जो क्रॉप्स दिखाते हैं।
यहीं पर एक पॉजिटिव इंटरेक्शन भी होता है, मतलब कुछ ऐसे क्रॉप्स होते हैं जो एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और उस कॉन्सेप्ट को हम कहते हैं एनिडेशन। क्या कहते हैं? एनिडेशन कहते हैं। इस चीज का ध्यान रखिएगा। गॉट इट? हाँ, very good. Good morning Dharitri. Clear? Next, which of the following seeds are mixed with mustard seeds to adulterate it and which also causes the disease dropsy? ठीक है, इनमें से कौन सा सीड से जो मिक्स किया जाता है मस्टर्ड सीड के साथ उसको एडल्ट्रेट करने के लिए, और इसी के साथ वो ड्रॉप्सी डिजीज भी कॉज करता है। Answer guys, just a minute. Okay, Radhe Radhe Akash, welcome to the session. B Argemone mexicana, absolutely correct. ठीक है ना, कुछ इस तरह का दिखता है ये प्लांट। ओके नेक्स्ट, मेरे ख्याल से सभी लोगों ने देखा ही होगा इसको कभी ना कभी, तो जो फील्ड्स हैं या फिर खाली फील्ड्स होते हैं वहां पर आपने देखा ही होगा। ठीक है, हाँ, ऑल्सो कॉल्ड सत्यानाशी। Okay, the weed Echinochloa colonum affects which of the following crops? Weed science से कुछ क्वेश्चंस हैं। Wheat, rice, peas, tomato, maize. Prickly poppy. आंखों का अंधापन, ये नहीं पता था मुझे। Thank you so much. The weed Echinochloa colonum affects which of the following crops? Rice, absolutely correct. Echinochloa के जितने भी स्पीशीज है ना, मोस्टली वो राइस को अफेक्ट करते हैं, इस चीज का ध्यान रखिएगा। ठीक है, कुछ इस तरह के ये प्लांट्स दिखते हैं। Okay next, the weed Chenopodium album affects which of the following crop? Chenopodium album इनमें से कौन से क्रॉप को अफेक्ट करते हैं? Very good morning Aadya. Okay next, what is heterotellerzoon? अच्छा मैं एक बार बता देता हूं, ठीक है। द वीड चिनोपोडियम एल्बम यहां पर क्या करता है भाई? वीट तो है नहीं, वीट अगर नहीं है तो क्या होगा? वीट तो है नहीं ना ऑप्शन में, मिलेट्स। ठीक है, वीट तो ऑप्शन में है ही नहीं, यहां पर मिलेट्स होगा। ओके चलो एक बार आ, ये वाला देख लेते हैं, ये है क्या? This is nothing but another name for allelochemicals. ठीक है, ये एलिलोकेमिकल्स का ही एक दूसरा नाम है। क्लियर? ठीक है, चलो कहाँ चला गया, कहाँ? हाँ ये रहा, ठीक है, मिलेट्स हो गया। अब नंबर सिक्स पे चलते हैं। द, ये कुछ इस तरह का दिखता है आपका, क्या चीज, Chenopodium album. Okay next, the weed Saccharum spontaneum affects which of the following crops. ठीक है, सैकरम स्पॉन्टेनियम कौन से क्रॉप को अफेक्ट करता है? चिनोपोडियम एल्बम पीस में नहीं आता है, ऐसी बात नहीं है कि नहीं आता है, लेकिन कंपैरेटिवली बहुत कम आता है, ज्यादातर व्हीट और मिलेट्स में देखने को मिलता है। ठीक है, पीस में ऐसा नहीं है कि नहीं आता है, रबी क्रॉप्स में जनरली चिनोपोडियम एल्बम का व्हीट देखने को मिलता है। बट अगर यहाँ पर ऑप्शन के हिसाब से मैं देखूं कि यार दो ऑप्शन मेरे पास है, दोनों में आता है, तो मैं कौन सा चूज करूंगा? तो मोस्टली सीरियल के केस में मिलेट्स में आता है, ठीक है, इन कंपैरिजन टू पीस। ठीक है, नेक्स्ट, हाँ शुगर केन तो है नहीं, okay, so maize is the right answer. Okay, इसका जो फ्लावर वगैरह है ये मोस्टली शुगर केन की तरह दिखता है, ठीक है, लेकिन प्लांट्स छोटे छोटे होते हैं और काफी पतले पतले से होते हैं। Okay next, tomato is adversely affected by which of the following weeds. Tomato के क्रॉप में कौन सा वीड देखने को मिलता है? Agropyron portulaca, Scansoriopteris ciliaris, Chenopodium album. Only one, two, three, two and three या ओनली वन एंड थ्री। दिख रहा है ना, सारा ऑप्शन विजिबल है ना? बिल्कुल हो सकता है, जो रबी क्रॉप्स है उनमें चिनोपोडियम एल्बम हो सकता है, ठीक है, मोस्ट रबी क्रॉप्स में। हाँ कांस, इससे हाथ कट भी जाता है, जो क्या बोलते हैं सैकरम है ना, सैकरम के वीड से, ठीक है, इससे हाथ भी कट जाते हैं। अगर जोर से आपने पकड़ लिया और उसको खींचने की कोशिश की और वो हाथ से स्लिप हो गया निकलने की बजाय, तो हाथ भी कट जाते हैं। मतलब मेरे साथ हुआ है, बहुत लोगों के साथ हुआ है, ठीक है। One and three, one and three, Agropyron and Chenopodium, very good, ठीक है। Next, climate pertains to dash, long period of time, short duration, medium duration, only B and C, none of the above. Easy question है। हाँ श्योर आद्या करता हूं, पहले इसका आंसर दे दो सब लोग। क्लाइमेट्रिक, सॉरी क्लाइमेट्रिक बोल रहा हूं, climate pertains to dash. Climate की जब हम बात करते हैं क्या होता है? लॉन्ग पीरियड, शॉर्ट ड्यूरेशन, इसमें इतना कंफ्यूजन क्यों है? वेरी गुड सायक, सायक बहुत दिन बाद दिख रहे हो आप, very good, very good guys, Sayak, Arushi, Yogi, very good, Ashutosh, Arindam, Chandu, Digvijay, Prachi, Smriti, Arpita, Ankita, Kuldeep, humanity, Narottam, Jaspreet, Akash, Minal, ठीक है, आद्या, वेरी गुड, ठीक है। सो लॉन्ग ड्यूरेशन होता है। अब बात यह है कि आद्या ने यहां पर एक डाउट पूछा है कि क्लाइमेट्रिक और नॉन क्लाइमेट्रिक क्रॉप का रेस्पिरेशन के साथ क्या रिलेशन है। सबसे पहले ये समझते हैं कि क्लाइमेट्रिक और नॉन क्लाइमेट्रिक है क्या।
देखो कुछ ऐसे फ्रूट्स होते हैं जिनको अगर आप ट्रीज से हार्वेस्ट कर भी लोगे या फिर पिक कर लोगे तब भी वो क्या होते हैं, राइपेन होते जाते हैं। क्या होते हैं, राइपेन होते जाते हैं। और ये राइपेन क्यों होता है? राइपनिंग, जो राइप होता है या फिर राइपनिंग स्टेज, स्टेज होता है ना, that is nothing but maturity. मतलब आपका जो क्रॉप है या फिर कोई भी लेट्स से प्लांट है, वो अपने मैच्योरिटी या लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने की कोशिश कर रहा है, तभी वो राइपनिंग बेसिकली बूढ़ा होते जा रहा है, ठीक है। जस्ट इमेजिन एक इंसान है और उसकी साँसें रुक गई, ठीक है ना। जब उसकी सांस रुक जाती है, चाहे वो मर गया हो या फिर उसको एक मूवीज वगैरह में आपने देखा होगा, जैसे कि अभी अभी अवतार टू, अवतार कह लो, अवतार कह लो, जो भी कह लो, आया था, ठीक है, कि क्रायो चैम्बर्स में जो है लोग रहते, लोगों को क्रायो चैम्बर्स में रख के ट्रांसपोर्ट किया जाता था। जब क्रायो चैम्बर्स में किसी को रखेंगे तो उसका जो ग्रोथ है वो सस्पेंड हो जाता है, ठीक है। जैसे कि लेट्स से क्या बोलते हैं, कैप्टन अमेरिका, ओके। अब ये क्यों होता है? क्योंकि बॉडी फंक्शन करना बंद कर देती है, रेस्पिरेशन बंद हो जाता है, दैट्स वाई, ठीक है। नाउ प्लांट्स या फ्रूट्स हो गया, इनके साथ भी कुछ यही होता है। जब इनका रेस्पिरेशन बंद हो जाता है या आप यूँ कहते हो कि डिक्रीज हो जाता है, इनका जो मैच्योरिटी है ना ये स्लो हो जाता है, इनका लाइफ साइकिल कंप्लीट नहीं होता है, वहीं पे एक फुल स्टॉप लग जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जब भी कोई ऐसा फ्रूट होता है जिसको हम क्लाइमेक्ट्रिक कहते हैं, मान लो मैंगो हो गया या पपाया हो गया, इनको अगर आप तोड़ दोगे प्लांट से पूरा मैच्योरिटी होने से पहले, तो ये क्या होगा, इनके, इनका रेस्पिरेशन चलते रहेगा, जिसकी वजह से ये मैच्योर होते रहेंगे, पकते रहेंगे, थोड़ी देर बाद सड़ जाएँगे और ये मतलब लिटरली खत्म हो जाएगा, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे फ्रूट्स होते हैं जैसे कि सिट्रस हो गया, लेमन हो गया, अब ये पकते नहीं है। अगर आपने इनको टेंडर स्टेज में तोड़ लिया तो ये एज इट इज इनका लाइफ साइकिल वहीं पर रुक जाता है, जिसको हम नॉन क्लाइमेक्ट्रिक फ्रूट कहते हैं, जहाँ पर इनका रेस्पिरेशन नहीं चलता है। क्लियर है, यस और नो? बहुत टाइम हो गया हॉर्टिकल्चर पढ़ाए हुए। क्लियर है कॉन्सेप्ट रेस्पिरेशन और क्लाइमेक्ट्रिक नॉन क्लाइमेक्ट्रिक फ्रूट का? ठीक है, आगे बढ़े या कोई और डाउट है? ओके, 2021 में पढ़ाया था मैंने हॉर्टिकल्चर, उसके बाद से तो आपके अलग-अलग टीचर्स आ गए, फिर मैंने नहीं पढ़ाया। 2021 अक्टूबर तक पढ़ाया मैंने, अक्टूबर के बाद अलग-अलग टीचर्स आ गए, अलग-अलग, नहीं अक्टूबर नहीं, तो 2022 के ए, 2022 का जो एफओ, हाँ 2021 तक। ओके चलो let's go ahead next. Principles of mercury barometers was discovered by dash, ठीक है। प्रिंसिपल ऑफ मर्क्यूरी बैरोमीटर्स किसने यहाँ पर डिस्कवर किया था? मर्क्यूरी बेसिकली यूज होता है, ओके, एंड इसके यूसेस को किसने डिस्कवर किया था? Come on answer. Torricelli, Aristotle, Pliny, Galileo, none of the above.
सितंबर तक ना, हाँ सितंबर तक 2021 सितंबर तक मैंने सारे सब्जेक्ट पढ़ाए थे। लास्ट मेरे ख्याल से बैंक ऑफ महाराष्ट्र का बैच था जिसमें मैंने सारे सब्जेक्ट पढ़ाए थे, अ, 2021 में। उसके बाद फिर पहली टीम आई थी, अ, फिर उसके बाद सेकेंड टीम आई जिसको आप देख रहे हो, ठीक है, मीनाक्षी मैम, अ, म, अ, क्या बोलते हैं, Pushkar sir and, a, Heena ma'am, ये तीनों फरवरी में ज्वाइन किए थे 2022 में। So this was the second team. First team जो थी, it was, uh, Nayan sir, uh, then, uh, Rafiq ma'am and Ume ma'am, okay. और फिर आकाश सर आए, क्योंकि पुष्कर सर, uh, ऑब्वियसली आपको पता होगा पुष्कर सर चले गए, तो आकाश सर आए। पुष्कर सर की यूपीपी, यूपी ट्रिपल एस सी, यूपी पीसीएस का है ना, एसटीए, ओके। चलो let's go ahead, okay continue. A Torricelli, okay Torricelli, clear. Next, so instrument used for measuring wind velocity, super easy है। Instrument used for measuring wind velocity is known as dash, hydrometer, pyranometer, altimeter, anemometer, helimeter. Yes, very good, ठीक है। क्वेश्चन भी इजी है, आंसर और भी इजी है, ठीक है। The right answer here is anemometer, ठीक है। डायरेक्शन कौन बताता है? डायरेक्शन बताता है विंड वेन, ठीक है। Next, the term PET was coined by potential evapotranspiration. मेरे ख्याल से सबको इस कॉन्सेप्ट के बारे में पता होगा। इससे हम कैलकुलेट करते हैं कि एक पर्टिकुलर जगह में अगर आप प्लांट ग्रो कर रहे हो तो कितना वाटर लॉस होगा, और ये water loss generally soil evaporation plus plant से जो ट्रांसपीरेशन होता है उसी प्रोसेस से होता है। तो पोटेंशियल इवेपोट्रांसपीरेशन जितना कम होगा प्लांट्स के लिए वाटर अवेलेबिलिटी या फिर मॉइस्चर अवेलेबिलिटी इंडेक्स उतना ही ज्यादा होगा, ठीक है। सर का ऑलरेडी आप लोगों का आंसर आ गया है, वेरी गुड, थॉर्नथवेट, ठीक है, क्या है इनका नाम? थॉर्नथवेट, ठीक है। Next, a rainy day is called when rainfall received in 24 hours is dash. School में अक्सर रेनी डे डिक्लेयर हुआ होगा, आप लोगों को मजा आ गया होगा। मैं तो ऐसा होता था, हम लोग गए बस स्टॉप तक और बस स्टॉप के पास बस वाला आके बोल रहा है आज स्कूल छुट्टी हो गई है, रेनी डे है, ठीक है, क्योंकि उस टाइम पे तो ये इतना भी एसएमएस व्हाट्सएप का वो जमाना नहीं था कि लोग बोलेंगे आ, क्या चीज की भेज दिए, ठीक है। तो मोबाइल्स वगैरह इतना ज्यादा उस टाइम पे लैंडलाइंस एंड ऑल्सो बसेस आते थे और बोलते थे आज स्कूल छुट्टी है भाई, ठीक है, आज आपका रेनी डे डिक्लेयर कर दिया गया है, ठीक है। So the right answer is चला गया ग्रेटर देन 2.5 mm, ठीक है। अब 24 घंटे तक अगर ग्रेटर देन 2.5 mm की बारिश होती है तो उसको रेनी डे डिक्लेयर कर दिया जाता है। National Research Centre for Litchi is located at dash, okay. So National Research Centre for Litchi कहां पर है? बहुत इजी है, ओके। इनको एनआरसी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एनआरसी कहा जाता है।
Hmm, so NRC for लीची मुजफ्फरपुर बिहार, कहां पर है? मुजफ्फरपुर बिहार में है। National biodiversity authority is located at, देखें कितने लोगों को ये पता है। National biodiversity authority is located at Chennai, New Delhi, Nagpur, Gurgaon, Pune. Come on, come on guys, answer. I am from Muzaffarpur. Great Prachi. हाँ, एनआरसीएल कहा जाता है। जितना भी आपके देखो, जितने भी आपके क्रॉप्स है ना, सबके एनआरसी आपको मिलेंगे, ठीक है। आ, कुछ पॉपुलर है, ठीक है, कुछ उतने भी पॉपुलर नहीं है। Okay, so come on next. So A Chennai, national biodiversity authority is located in Chennai, very good. Okay, central, जिन्होंने न्यू दिल्ली बोला गलत। Central institute of post harvest engineering and technology, जिसको सिफिट कहते हैं, is located at dash Haryana, Pune, Ludhiana, Gurgaon, Bhopal. जल्दी करो जल्दी करो, आपके ऑल इंडिया मॉक के लिए अभी मीटिंग है, जाना है, कॉल भी आ गया, नहीं पूरा करके ही जाएंगे, ऐसी बात नहीं है। Central institute, okay, so Ludhiana, very good, ठीक है। All India coordinated vegetable improvement project was started in dash year है, रेयर है बट ईयर है। Come on guys answer. Session अच्छा लग रहा है तो वो जो लाइक का आइकॉन है ना, जो एकदम रंग बिरंगा लाइक होके आजकल आता है, उसको दबाना मत भूलना, ठीक है। All India coordinated vegetable improvement project AICVIP was started in, winner का भी नेम लीजिए सर, जो सबसे ज्यादा लास्ट में स्कोर करेगा, ठीक है, उसका नाम जरूर लिया जाएगा, ठीक है। और जो आपकी बार AFO पार करके आएगा उसको ऑफिस, ऑफिस में आने का इनविटेशन भी मिलेगा, पार्टी भी होगी, सब कुछ होगा। चलो 1970 71, come on. 17, new seed policy was launched in, new seed policy कब लॉन्च किया गया था? 1982, 1992, 1988, 86, 90। New seed policy was launched in dash. New seed policy was launched in dash. Okay, so new seed policy launch किया गया था 1988 में। Okay, who coined the term genetics? Super easy question है, कुछ भी नहीं है। ये जो गलत कर दिया ना भाई साहब, आपका बीएससी व्यर्थ है, गलत मत करना इसको। Who coined the term genetics? Come on guys, super easy है। Hugo de Vries, W L Johnson, Morgan, Bateson, none of the above.
देखते हैं सबसे पहला आंसर किसका आता है और सही है या गलत है। Arpita D, Dharitri D, fitness Watson, Vishu Watson, Ashutosh D, Sayak, Arindam, Dharitri, Shiv, Aadya, humanity, Smriti, very good very good, Mukesh, Narottam, Jaspreet, Ankita, Akash, Leeja, Arushi, Digvijay, very good guys, ठीक है, okay clear. Batson, okay sir AFO का प्री बैच लेना है। देखिए फोर्टीन ऑफ फरवरी से फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है, जो कि प्री प्लस मेंस है, सिर्फ प्री बैच नहीं है, ओके, प्री प्लस मेंस का बैच है, जो एक कंप्लीट बैच होगा आपका, फोर्टीन फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। आप adda247 के मोबाइल एप्लीकेशन पे जा सकते हो, कैटेगरी में एग्रीकल्चर चूज करना है, वहां पर आपको स्टोर दिखेगा नीचे एएफओ, वहां पर चूज करना है। फिर बाय नाउ पे जाके कोड आप यूज कर सकते हो Y two nine one, maximum discount जो भी होगा मिल जाएगा। कुछ कॉइन्स होंगे वहां पे, उसको यूज कीजिएगा और बैच का प्राइस होगा थ्री थाउजेंड एटी रुपीज, ठीक है। प्री प्लस मेंस का बैच फाउंडेशन बैच है, ठीक है। पांच क्लासेस आपके एग्रीकल्चर, पांच फैकल्टी एग्रीकल्चर के, तीन फैकल्टी प्री के, ठीक है। सो ज्वाइन कर सकते हो आप, ओके। टिल then चलो आगे बढ़ते हैं। Next question, the germ plasm theory was proposed by, germ plasm theory को किसने प्रपोज किया था? Weismann, Mendel, Darwin, Hugo de Vries या both A and B? Answer अभी हुआ ही नहीं है बीएससी। <laughs> चलो वेरी गुड मुकेश, यार मुकेश के कॉन्सेप्ट क्लियर है, बहुत बढ़िया। किसने क्या किया था सारे के सारे उन्होंने लिस्ट कर दिए, very good. Next, the germ plasm theory, come on. Yes, okay, so the right answer is Weismann. Okay, next, which of the following is the controlling center of a cell? अब यहां पर कुछ बेसिक जेनेटिक्स से क्वेश्चन है, ठीक है, जो आपके इंट्रोडक्टरी जेनेटिक्स है ना, प्रिंसिपल्स ऑफ जेनेटिक्स, उसमें से कुछ क्वेश्चन है, ठीक है। बहुत मुश्किल नहीं होंगे, एक दो जहां पर आपको समझ में नहीं आएगा वहां मैं समझा दूंगा, ठीक है, don't worry. Which of the following is the controlling center of a cell? नहीं आएगा तो टेंशन नहीं लेना है भाई, देखो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा कॉन्सेप्ट होगा जो आपको नहीं पता होगा, जो मुझे भी नहीं पता होगा, ठीक है ना। ऐसे बहुत सारी चीजें हैं यार, एग्रीकल्चर is like आप जितना पढ़ते जाओगे उतना नई नई चीजें मिलते जाएंगे, इसलिए परेशान नहीं होना। कंट्रोलिंग सेंटर की बात करेंगे, इट इज आपका न्यूक्लियस। क्या होगा? Nucleus, yes, okay. Which of the following produces pseudo dominance? अब जिसको पता है आंसर करो, नहीं पता है मैं अच्छे से समझाऊंगा कि स्यूडो डोमिनेंस होता क्या है, उसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। Which of the following produces pseudo dominance? Come on. Inversion, deletion, duplication, translocation, none of the above.
सर आपका AFO का क्लास कितने दिनों से चलता है बता दीजिए। धनंजय ये तो एक साल हो गया चल रहा है, एक साल से भी ऊपर हो गया, ठीक है। सुबह नौ बजे क्लास होता है पहला, फिर दस बजे, फिर पूरा दिन चलते रहता है। AFO ना, AFO ग्यारह बजे बारह बजे, इतने चार क्लासेस होते हैं AFO के लिए। बाकी दिन में दूसरे Punjab ADO, BSFC, math English reasoning के भी क्लासेस वगैरह होते रहते हैं, ठीक है। डुप्लीकेशन, डुप्लीकेशन, डुप्लीकेशन नहीं, ठीक है, यहाँ पर कुछ आंसर सही है। सायक, धरित्री, ठीक है, विशु, मुझे कुछ आंसर यहाँ पे सही भी दिख रहे हैं, ठीक है। So the right answer is deletion. अब देखो सबसे पहले सूडो डोमिनेंस होता क्या है। अच्छा सभी को पता है रिसेसिव जीन्स और डोमिनेंट जीन्स के बारे में, यहाँ पर तो मेरे ख्याल से किसी को डाउट होगा नहीं, ठीक है। डोमिनेंट जीन्स के कैरेक्टर्स एक्सप्रेस होते हैं, रिसेसिव जीन्स बॉडी में रहते हैं लेकिन उनके कैरेक्टर्स एक्सप्रेस नहीं हो, हो पाते हैं। रिसेसिव जीन्स दो भाई बहन है, ठीक है, रिसेसिव जीन वो, रिसेसिव जीन वो भाई या वो बहन है जिसको बहुत ज्यादा दूसरा भाई या बहन बहुत कूटता है, ठीक है, उसका खाना छीन लेता है, ओके, वो रिसेसिव जीन है, क्लियर। वो एक्सप्रेस नहीं कर पाता है कि उसको क्या करना है, ठीक है। जो डोमिनेंट जीन है वो एक्सप्रेस करता है कि हाँ भाई ये है, मैं, मैं हूं, ठीक है ना, ये मेरे कैरेक्टर्स है, ओके। सो इसको ये आपके रिसेसिव और डोमिनेंट जीन है। अब स्यूडो डोमिनेंस में क्या होता है, स्यूडो मतलब फेक, स्यूडो का मतलब क्या है, फेक। सो ये इसका मतलब फेक डोमिनेंस। अब डोमिनेंट जीन तो फेक डोमिनेंस दिखाएगा नहीं, ठीक है, तो फेक डोमिनेंस कौन दिखाएगा, रिसेसिव जीन दिखाएगा। कौन दिखाएगा फेक डोमिनेंस, रिसेसिव जीन दिखाएगा, ठीक है। तो रिसेसिव जीन तभी फेक डोमिनेंस दिखाएगा जब आपके डोमिनेंट जीन में से किसी भी तरह का डिलीशन होगा। मान लो लेट से एक एबीसी है, एक एबीसी है, ठीक है, ये डोमिनेंट है, ये आपका रिसेसिव पेरेंट है, this is the recessive parent, this is the dominant parent. अगर हम इन्हें क्रॉस करेंगे तो ये क्या मिलेगा हमें, एबीसी मिलेगा, वरना एबीसी, ठीक है, इन दोनों में से कोई भी एक कैरेक्टर यहां पर क्या होगा, एक्सप्रेस होगा, राइट, ओके। ये आपका मिला प्रोजेनी या फिर जेन, एफ वन जनरेशन जिसे हम कहते हैं, ठीक है, और, ऑफस्प्रिंग, और उसमें से जनरली एबीसी जो है वो एक्सप्रेस होगा। लेकिन कुछ रीजंस के वजह से होता क्या है, डिलीशन होता है। अब डिलीशन में होता क्या है कि जब ये क्रॉस होंगे कुछ इस तरह का आएगा, ए बी सी ए सी, मान लो बी डिलीट हो गया। अब बी डिलीट होने की वजह से ए सी ए बी सी डोमिनेंट तो था, लेकिन अब जो ये ए सी है ना ये उतना डोमिनेंट नहीं रहा। क्योंकि ये इतना डोमिनेंट नहीं रहा, अब एबीसी ने बोला कि यार, मान लो जो ब-, जो बड़ा भाई था या बहन था जो हमेशा छोटे को कूटता रहता था या कूटती रहती थी, उसका एक दिन तबीयत खराब हो गया। अब उसके तबीयत खराब होने की वजह से छोटे ने क्या किया, दे कंबल ओढ़ के मार धमाधम धमाधम, ठीक है ना। तो ये वाला हाल यहां पर हो गया, और जो एबीसी है मतलब जो रिसेसिव जीन है वो एक्सप्रेसिव हो गया। इसको हम कहते हैं स्यूडो डोमिनेंस। अब बताओ यहां पर किसी को आ, क्या बोलते हैं, कंफ्यूजन है? देखो टेक्निकल टर्म्स में तो आपको बुक में भी मिल जाएगा, बात समझने की है। जेनेटिक्स में प्रॉब्लम क्या आता है कि स्टूडेंट्स ना समझ नहीं पाते हैं, ठीक है। ओके, कितना अच्छा लगता है यार ये जब सारे सब्जेक्ट्स में पढ़ाता था, बस लोड बहुत ज्यादा था वरना मजा बहुत आता था। जेनेटिक्स में तो अलग ही लेवल का मजा आता था, ठीक है। सो ये जनरली होता है, ठीक है। समझ में आया सभी को? क्लियर है? ओके ओके ओके, नहीं यार हो तो सकता है हिंदी में, लेकिन यार आ, मैं लाया नहीं हूं। क्लियर? जेनेटिक्स एंड ब्रीडिंग में मजा आता है सर, अल्टीमेट वाला। ओके सर, समझाने वाला ही नहीं मिले। <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं। ओके सर, मैं हिंदी मीडियम से हूँ, पढ़ रहा हूँ सर, हिंदी में क्वेश्चन कराते तो 50 प्लस क्वेश्चन बता देते सर। देखो यार मैं कराऊंगा, ठीक है ना, एक्चुअली ना टाइम नहीं मिलता है, मैं बीच में हिंदी और इंग्लिश दोनों में कराता था, लेकिन अब इंग्लिश में कराता हूँ। मैं फिर से कोशिश करूंगा कि हिंदी इंग्लिश दोनों में कराने के लिए, मैंने इसके बारे में सोचा भी है, ठीक है, ऐसी बात नहीं है। Okay I will try. Okay चलो मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा, डोंट वरी। ओके बाकी जहां पर आपको दिक्कत हो रहा है ना, मतलब कोई टर्म समझ में नहीं आ रहा है, उसको मैं आपको समझा दूंगा हिंदी में, ठीक है। चलो आगे बढ़े, next. The sudden appearance of a recessive phenotype in a pedigree due to deletion of a masking dominant gene is known as pseudodominance. Okay, next आगे बढ़ते हैं। Which of the following bases is not present in DNA? इसमें से कौन सा बेस है जो डीएनए में नहीं मिलता है? एडेनाइन, थाइमाइन, यूरासिल, सिस्टोसिन या all of the above. Easy question है, इसलिए मैं बोलता हूं जब भी जहां पर आपको लगता है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है, उसको बुक लैंग्वेज में पढ़ने की बजाय कुछ दूसरे टाइप का थॉट सोचिए कि क्या हो सकता है, ठीक है। मैं पहले भी बता चुका हूं, अभी भी बता रहा हूं, मुझे अगर आप एनी पॉइंट ऑफ टाइम बोलोगे कि बायोलॉजी पढ़ना है या मैथ्स पढ़ना है, तो मैं मैथ्स पढ़ना प्रेफर करूंगा, ठीक है। मैथ्स के लिए मैथ्स मुझे इतना अच्छा लगता था, ठीक है। अब तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि इंजीनियरिंग को छोड़ के मैं एग्रीकल्चर में आया हूं। अब डिसीजन कितना सही था ये तो नहीं पता है, ठीक है। एक बार इंजीनियरिंग के इंजीनियरिंग में आने के बाद भी मैंने सोचा कि यार तैयारी कर लें क्या आईआईटी की, ठीक है। दूसरी बार ए आई ट्रिपल ई की तैयारी कर लें क्या, ठीक है। एक बार तो हुआ है, दूसरी बार तो निकल ही जाएगा, थोड़ा और अच्छे कॉलेज में अच्छे रैंक से निकलेगा, ठीक है ना। लेकिन अगेन यहीं पे हूं मैं, ठीक है। So at the point of time आपको समझना पड़ेगा कि आपको कौन, हर एक बच्चा होगा जिसको कोई सब्जेक्ट अच्छा लगता होगा, कोई सब्जेक्ट अच्छा नहीं लगता होगा। जो अच्छा नहीं लगता है उसको अपने तरीके से अच्छे बनाने की कोशिश कीजिए, अपने तरीके से समझने की कोशिश कीजिए, तभी आपको मजा आएगा। मुझे ना एंटो एंटो और पैथ फर्स्ट सेमेस्टर में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था, मतलब पूरा एक साल चला गया, मुझे एंटो और पैथ में मजा ही नहीं आता था, ठीक है।
उसके बाद धीरे धीरे उसको पढ़ने का तरीका बदला मैंने, ठीक है, चेंज किया थोड़ा सा। कॉलेज से निकल के जब मैं नहीं दे पाया इंजीनियरिंग का एग्जाम मेरे फर्स्ट ईयर के बाद एग्रीकल्चर में, तब मैं सोचा यार अब चलो घूमते हैं, देखते हैं भाई एग्रीकल्चर क्या है। मतलब first year I was like कि एग्रीकल्चर मेरे को नहीं पढ़ना है, ठीक है। तब मैंने प्रैक्टिकली देखा कि डिजीजेस क्या होते हैं, पेस्ट इन्फेस्टेशन क्या होते हैं, तो ना धीरे धीरे क्यूरियोसिटी आया, आइडेंटिफाई करेंगे, अब खुद से आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलो let's go ahead. Which of the following bases is not present in DNA? Answer is uracil. क्या होगा? यूरासिल होगा। Sir FCI AG3 technical phase 2 paper 1 के लिए मॉक मिल जाएंगे क्या? Please reply. Phase 2 paper 1 के लिए हाँ हाँ बिल्कुल मिल जाएंगे, क्यों नहीं। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। 23 मैं लास्ट में बता दूंगा अगर आप क्लास में रहोगे या फिर देखो डेडमैन करना क्या है, adda247 का एप्लीकेशन डाउनलोड करो, कैटेगरी में एफसीआई कैटेगरी चुनो, AG3 या मैनेजर जो भी चुनना है चुन लो, उसमें उसके अंदर आपको फेज 2 पेपर 1 का टेस्ट सीरीज मिल जाएगा, ठीक है। Come on come on answer. मैं तो फोर्थ ईयर तक ऐसी ही थी। <laughs> In 5 master horizons which horizon is called wash out horizon? अच्छे से पढ़ना, वॉश आउट होराइजन पूछा है। Answer come on. Plant protection के subject and breeding was my fab, but MSc vegetable science से करनी पड़ी। मुकेश यूपी से हो क्या? बाय एनी चांस यूपी से हो क्या? Clear? Okay so the right answer here is क्या? अच्छा हाँ आंसर तो देखा ही नहीं मैंने। ई सी, मतलब अगर ई ई बोल रहे हो एज एन होराइजन तो वो भी सही है, ठीक है। अगर सी ऑप्शन बोल रहे हो तो वो भी सही है, ठीक है। तो C E horizon is the right answer. हमेशा याद रखिएगा ई आपका होता है वॉशिंग आउट या एलुविएशन। क्या होता है? एलुविएशन, मतलब यहां से जो मिनरल्स है ना वो धुल के नीचे चले जाते हैं पानी के साथ। ओके उत्तराखंड से, ओके ठीक है। सो नेक्स्ट, ओके यहां पर ई की अगर मैं बात करूं, जो भी यहां से धुल के आता है वो कहां आता है? वो बी में आता है, ठीक है। और बी को हम लेयर ऑफ इलुविएशन कहते हैं। ये एलुविएशन, ये इलुविएशन, ठीक है। सो ये एलुविएशन, ये इलुविएशन, ठीक है। सो बी को हम लेयर ऑफ इलुविएशन कहते हैं या फिर वॉशिंग इन कहते हैं। क्या कहते हैं? वॉशिंग इन, ठीक है। चलो सर, हाँ अगर ई नहीं होता तो ओके, अगर ई नहीं होता, ठीक है, तो यहां पर ए होता। कभी भी, कभी भी अगर इलुविएशन पूछा होगा और ऑप्शन में आई होगा तो आई कभी मत लगाइएगा। I is a sub horizon, I master horizon नहीं है, इस चीज का प्लीज ध्यान रखिएगा। आई क्या है? आई एक सब होराइजन है, आई एक मास्टर होराइजन नहीं है, ठीक है ना, क्लियर।
नेक्स्ट, ओके, ई होगा। हाँ, अगर ए नहीं होता या मान लो both A and B, both A and B से कोई मतलब नहीं बनता है क्योंकि ई ऑलरेडी एक मास्टर होराइजन है, ठीक है ना। ए बी ई सी, ठीक है, already, already sorry A E B C already आपका ये एक मास्टर होराइजन है, तो उसको जो है यहाँ पर क्या नहीं करना है, कंफ्यूज नहीं करना है, ठीक है, clear. Next, the active soil forming factor is dash. Okay, active soil forming factor क्या है? Climate relief organism, both A and C, none of the above. Answer, क्योंकि हम ई को डेजिग्नेट करते हैं एज अ होराइजन, हम आई को डेजिग्नेट नहीं करते हैं, इसलिए ए है तब भी हम ई को डेजिग्नेट करते हैं अलग से। अगर ई ऑप्शन में नहीं होगा तो ए लगाना है, इस चीज का प्लीज ध्यान रखिएगा, ठीक है। ए का पार्ट ही है लेकिन हम ई को एज अ मास्टर होराइजन अलग से डेजिग्नेट करते हैं। एक बार सॉइल प्रोफाइल पढ़िए प्लीज, ठीक है, क्लियर। सो देखो D both A and C, very good. क्लोरपट क्या होता है? क्लोरपट, ठीक है, ये दोनों आपके एक्टिव हैं, climate, organism and vegetation, RPT, relief, parent topo, sorry, parent material और टाइम, ठीक है। सो ये तीनों आपके पैसिव क्या है, पैसिव फैक्टर्स हैं, clear. Next, the parent material transported by gravity is called dash. जो पेरेंट मटेरियल ग्रेविटी के थ्रू एक जगह से दूसरे जगह जाता है उसको हम क्या कहते हैं? Lacustrine, colluvium, alluvium, both A and C, none of the above. Yes, chlorput, CL और ओ एक्टिव है, आरपीटी आपका पैसिव है। Parent material transported by gravity, absolutely correct, ठीक है, the right answer is colluvium, ठीक है। लैकस्ट्राइन, लेक, एलुवियम, रिवर्स, ठीक है, याद रहेगा। Okay, so B colluvium is the right answer. Transformation of raw organic matter into humus is called dash. Raw organic matter मतलब केले का छिलका जब ह्यूमस बनता है तो उसको हम क्या कहते हैं? Humification, brownification, rubrification, all of the above, none of the above. यार प्रोफाइल है, ज्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है। प्रोफाइल में O A B, O A E B, ठीक है, ये तीनों से जनरली आपके क्वेश्चंस आते हैं और ज्यादा कुछ नहीं। Yes, absolutely correct. Humification is the right answer. Removal of silica from soil and accumulation of sesquioxide is known as. जब सॉइल में से सिलिका रिमूव होता है और सेस्क्यूऑक्साइड एक्यूमुलेट होता है उसे क्या कहते हैं? बार बार बताया मैंने आपको सेस्क्यूऑक्साइड क्या होता है, आयरन एंड एल्यूमिनियम के ऑक्साइड्स, ठीक है, इनको हम कलेक्टिवली सेस्क्यूऑक्साइड कहते हैं। Podzolization, laterization, gleization, both A and B, none of the above. Removal of silica from the soil and accumulation of sesquioxide is known as dash.
एक सेकेंड, हाँ, just a minute guys. Okay, E is not counted in master horizon. Jasprit किसने कहा? आईएसएस के वेबसाइट पे जाइए प्लीज और वहां पर चेक कीजिए। O A E B C R, O A E B C R, ठीक है, these are the master horizons. I को हम बी के साथ ही जो है, अ, इंक्लूड करते हैं, ये मास्टर होराइजन नहीं होता है, ये एक सब होराइजन होता है, ठीक है। ई के अंदर भी सब सब होराइजन्स होते हैं। एक बार बहुत, बहुत, बहुत कंफ्यूजन है, हमारे बहुत सारे बुक में ये मेंशन नहीं है, ठीक है। इंटरनेशनल सॉइल सोसाइटी के वेबसाइट पे जाके एक बार चेक कीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा, O A E B C R. So removal of silica from the soil, okay, इसको हम लैटराइजेशन कहते हैं, क्या कहते हैं? लैटराइजेशन, ठीक है। Next, slate is metamorphosis from which rock? Answer, come on, come on guys, just a minute please. Oh, clear. Shale, shale, sandstone. देखो स्लेट में जब मेटामॉर्फोसिस होता है तो we get shale not sandstone, ठीक है। तो what is brownification and rubrification? Bro brownification और रूब्रिफिकेशन धरित्री एग्रीकल्चर के कॉन्सेप्ट नहीं है, डोंट वरी, ठीक है ना। नेक्स्ट, रूब्रिफिकेशन बेसिकली प्रिंटिंग से रिलेटेड है, ओके, एंड ब्राउनिफिकेशन एग्रीकल्चर से तो रिलेटेड नहीं है, ठीक है, एक बार मुझे देखना पड़ेगा, but it's not related to agriculture, okay. Soil shows plasticity at dash. Plasticity सबको पता है, प्लास्टिसिटी का मतलब आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, हम्म, what is plasticity?
Anyone? Plasticity क्या है? जब भी आप सॉइल को बिना तोड़े उसके शेप को चेंज कर सकते हो उसको हम प्लास्टिसिटी कहते हैं। बचपन में जो गुड़िया है या जो डॉल्स है, जो भी मिट्टी के बर्तन है, वो सारे एग्जाम्पल है प्लास्टिसिटी का। तो इसका मतलब क्ले होना चाहिए। Absolutely correct, the right answer here is more than 50% clay. Appropriate flocculation order, flocculation deflocculation सबको मालूम है? फ्लॉक्यूलेशन डिफ्लॉक्यूलेशन का कॉन्सेप्ट क्लियर है, यस और no? Changing the shape of the soil without cracking it. Come on answer. Bhaskar बहुत दिन बाद दिख रहे हो यहाँ पे। लचीलापन, राइट। फ्लॉक्यूलेशन डिफ्लॉक्यूलेशन कॉन्सेप्ट क्लियर है या नहीं है? बहुत लोगों का यहाँ पे रहता है कि क्या बोलते हैं, कौन फ्लॉक्यूलेशन पता ही नहीं है क्या है। ए, ए, ठीक है। So the right answer is A. Now what is flocculation? अगर दूध में सिट्रिक एसिड, या मैं सिंपल एग्जांपल देता हूं जिससे आपको इजी होगा पहले, हाँ very good, aggregate formation of soil. Flocculation का मतलब जब भी आप कोई ऐसा केमिकल डालते हो या फिर कोई ऐसा भी एलिमेंट डालते हो जिसके वजह से सॉइल में बड़े बड़े एग्रीगेट्स फॉर्म हो जाते हैं, हो जाते हैं, उसको हम फ्लॉक्यूलेशन कहते हैं। हाँ, एडहियर टुगेदर, ठीक है, साथ में चिपक जाते हैं। डिफ्लॉक्यूलेशन मतलब अलग अलग हो जाते हैं। इसका एक सिंपल एग्जांपल मैं बताता हूं जो आप डेली लाइफ से समझ पाओगे, ठीक है। जब भी दूध से पनीर बनता है या फिर दूध खराब हो जाता है तो उसमें क्या करते हैं, थोड़ा सा नींबू या सिट्रिक एसिड या विनेगर डाल के उसमें पनीर या छेना बनाते हैं, राइट। सो जैसे ही आप एक अच्छे से दूध में डालोगे नींबू तो वो दूध फट, कहते हैं कि दूध फट गया। दूध फटने के बाद क्या होता है, जो पनीर है या फिर जो केसीन प्रोटीन है वो एक दूसरे, फैट और केसीन प्रोटीन एक दूसरे के साथ चिपकने लगता है। जो वो चिपकते हैं ना, छोटे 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 से बन जाते हैं बॉल जैसे, उसको हम कहते हैं फ्लोक्यूलेशन, ठीक है। सो ये एक सिंपल सा एग्जाम्पल है जो आप याद रख सकते हो और फ्यूचर में कभी भूलोगे नहीं, ठीक है। नेक्स्ट, आगे महाराष्ट्र स्टेट पीसीएस में आया था, ओके चलो नेक्स्ट। बहुत लोगों का क्लियर हुआ है धनंजय यहाँ पे, ठीक है, तभी तो क्लास कर रहे हैं। Filter chamber of homopterans helps in rapid removal of dash. Homopteran order है, ठीक है, उसमें उनका जो फिल्टर चैम्बर है वो किस चीज को रिमूव करने में हेल्प करता है? Salt, water, excretory material, nitrogen, none of the above. कल किसी ने कमेंट में पूछा था कि सर लार्जेस्ट ऑर्डर कौन सा है, मैंने उसको रिप्लाई किया था। अब मुझे जरा बताओ लार्जेस्ट ऑर्डर कौन सा है इंसेक्टा क्लास में। इसके बाद मुझे बताना, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है इंसेक्टा क्लास में लार्जेस्ट ऑर्डर कौन सा है। कम ऑन, फिल्टर चैम्बर। जो स्टूडेंट्स पेड बैच के स्टूडेंट हैं भाई, आपका एक रिवीजन क्लास का बना होगा छोटा सा पैकेज, ठीक है। 26 तारीख को उसमें मैं क्लास लूंगा, टाइम इन्फॉर्म कर दूंगा। एग्रोनॉमी, सॉइल साइंस वगैरह पढ़ के आ जाना, अगर कोई डाउट हो तो पूछ लेना, ठीक है।
मैं आपको क्या बताऊंगा, जो छोटी छोटी चीजें हैं ना, जैसे एग्रोक्लाइमेटिक जोन हो गया, फैक्टर्स अफेक्टिंग क्रॉप, मैं उसका पीडीएफ पहले ही दे दूंगा, उस दिन हम लोग बस डिस्कस कर लेंगे चीजों को, ठीक है ना। तो मैं आपको टाइम आपके टेलीग्राम ग्रुप पे बता दूंगा, तैयार रहना अच्छे से। एग्रोनॉमी, सॉइल साइंस, जो भी डाउट है नोट करके रखना, उस दिन सब कुछ डिस्कस करेंगे। कॉलियोप्टेरा, वेरी गुड गाइस, ठीक है, Coleoptera is the largest order, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Filter chamber of homopterans, B water को रिमूवल करने में हेल्प करता है। Haemoglobin as a blood pigment is found in dash. Haemoglobin as a blood pigment कौन से इंसेक्ट में पाया जाता है? हम्म, सबसे छोटा है जोरोप्टेरा। जो बोलोगे वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। क्लास में जब आएंगे तो जो भी होगा आपको कि सर ये पढ़ना है, क्रॉप्स में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्या क्या चीजें हैं, वो सारी चीजें डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्लियर। चलो, haemoglobin as a blood pigment is found in chironomids. ये छोटे छोटे से बग जैसे इंसेक्ट होते हैं, not exactly bug, छोटे छोटे से एंट्स जिस तरह के दिखने वाले ये इंसेक्ट्स होते हैं, ठीक है। Next, next, anamorphosis is the phenomenon found in dash. Anamorphosis किसमें पाया जाता है? एनामॉर्फोसिस किसमें पाया जाता है? एनम पता नहीं, कोई बात नहीं। Anamorphosis is the phenomenon found in dash. Cockroaches, cockroach, cockroaches, cockroaches हो गया। एनामॉर्फोसिस किसमें देखने को मिलता है? Collembola, Diplura, Protura, Thysanura, none of the above. Anyone? नहीं पता है कोई टेंशन नहीं, पढ़ के जाओ, ठीक है ना। सी प्रोट्यूरा, क्या है Protura? What is anamorphosis? Anamorphosis और एनामॉर्फोजेनेसिस भी कहते हैं। आपने अक्सर देखा होगा बहुत सारे बग्स या बीटल्स होते हैं जो बहुत छोटे होते हैं और फिर वो बड़े भी होते हैं, राइट। सो जब वो छोटे से बड़े होते हैं तो होता क्या है, उनके बॉडी में बहुत सारे सेगमेंट्स या बहुत सारे पार्ट्स हैं जो बड़े होते होते बनते हैं। जैसे कि एक बेबी है, ठीक है, जब एक ह्यूमन बेबी पैदा होता है तो उसके बॉडी में सारा जो भी ऑर्गन है वो प्रेजेंट होता है, ठीक है। वो जैसे बड़ा होता है वो ऑर्गन बड़े होते जाते हैं, ओके। लेकिन इस पर्टिकुलर प्रोट्यूरेंस में क्या होता है कि जो भी छोटे इंसेक्ट से बड़ा इंसेक्ट बनता है ना, तो इनमें जो अपेंडेजेस हैं या फिर जो भी आपके लेट से <clears throat> आ, क्या कहते हैं बॉडी में सेगमेंट्स हैं वो ऐड होते जाते हैं, ठीक है। So the right answer is Protura, okay. Next, all होगा पक्का, अब मुझे एक बार चेक करना पड़ेगा, ठीक है। मैं एक बार कमेंट्स में इसको चेक करके कंफर्म कर दूंगा। ऑल होगा, कोलेम्बोला, डिप्लूरा, थाइसानुरा, ठीक है। चलो, एग्रोनॉमी सॉइल साइंस होता तो मैं थोड़ा जोर देके कह सकता था कि नहीं होगा, बट हाँ एंटो है, so might be a chance कि यहाँ पर मैंने गलती कर दी हो, ठीक है। सो मैं इसको एक बार चेक करूंगा, ठीक है। चलो next, now question number 33, clear है? Anamorphosis, Malpighian tubules are absent in, Malpighian tubules are absent in, come on. Hmm, Protura, Thysanoptera, Collembola, Isoptera, all of the above. इसके जगह पे आपको इंसेक्ट का नाम भी दिया जा सकता है एग्जाम में। Malpighian tubules are absent in Isoptera, Thysanoptera, B, B, Thysanoptera, all. ये क्या है? नहीं, थाइसानोप्टेरा तो सही था, ये कोलम्बेला सी क्यों दिखा रहा है? ये एडिटेड, मतलब एडिट नहीं किया है मैंने, ठीक है, क्लियर। सो यहां पर थाइसानोप्टेरा और ऑल के बीच में डाउट है। ओके, सो थाइसानोप्टेरा होना चाहिए। Okay, Protura and Columba, Isoptera, Isoptera also. क्या यार सब सा-, सारे के सारे दोबारा चेक कराओगे क्या? ठीक है, नहीं कंफर्म करना बेटर है। ओके, क्यों बोल दूंगा कि हाँ सही है, पता चला यार बाद में गलत होगा। Okay, BHC was first synthesized by, ये तो गलत नहीं होगा। Come on, BHC was first synthesized by, question number 33 and 34। ठीक है, मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, अगर गलत होगा तो इसका सही आंसर पिन कर दूंगा। ठीक है, BHC was first synthesized by, answer guys, come on. Yes, absolutely correct. Okay, BHC was first synthesized by Faraday. ठीक है, क्या है? फैराडे होगा। Okay, among all the aflatoxins, aflatoxin B1 is the most toxic. Which species of Aspergillus produces aflatoxin B1 and B2? Easy question है, मेरे ख्याल से ग्राउंडनट में पढ़ा भी होगा। ओके, एफ्लाटॉक्सिन, सॉरी एंटो में पढ़ा भी होगा। एफ्लाटॉक्सिन B1 and B2 कौन से एस्परजिलस के स्पीसीज प्रोड्यूस करते हैं? Niger, flavus, parasiticus, both B and C, none of the above. Answer, come on. Among all the aflatoxin, aflatoxin B1 is most toxic. Which species of Aspergillus produces B1 and B2? Parasiticus नहीं होगा, बताओ पैरासिटिकस होगा या नहीं? बोथ B and C भी है ऑप्शन में। Answer, come on. Flavus, flavus, flavus.
कोई बहुत लेट है क्लास में, ठीक है। सो देखो, सो यहाँ पर अगर बात करेंगे एफ्लेटॉक्सिन में B one, B two, G one, G two, ठीक है, इस तरह के यहाँ पर आपके टॉक्सिन्स होते हैं। तो ये जो टॉक्सिन्स हैं ये दोनों फ्लैबस और पैरासिटिकस में पाए जाते हैं। So the right answer is both B and C, ठीक है। मेरे ख्याल से सी बहुत लोगों को पता नहीं होगा, ठीक है। सो एस्परजिलस फ्लेबस एंड पैरासिटिकस दोनों है। Clear? Next, who introduced the Burgundy mixture using sodium carbonate in place of lime? Lime की जगह सोडियम कार्बोनेट को यूज करके किसने बर्गंडी मिक्सचर को रीइंट्रोड्यूस किया था? Masson, Narasimham, Singh, PMA Millard, none of the above. Come on, come on, answer. गर्मी आ गई, स्टूडियो के अंदर पसीने निकलने लगे, क्या बताओ, बाहर ठंडी है अंदर गर्मी है। दोनों है, फ्लैबस और पैरासिटिकस दोनों। 37 Masson, absolutely correct, very good Dharitri. What is the actual ratio of copper carbonate, lead oxide and linseed oil in Chaubatia paste? Chaubatia paste में कॉपर कार्बोनेट, लीड ऑक्साइड और लिनसीड ऑयल का एक्चुअल रेशियो कितना है? One is to one is to one point two five, one is to one is to one point five, two is to one is to two, one is to two is to two या two is to two is to two. Answer guys, come on. Okay, so यहां पर अगर मैं एक्चुअल रेशियो की बात करूं तो right answer is one is to one is to one is to one point two five. A is the right answer, very good, ठीक है। Chaubatia paste is prepared by mixing copper carbonate, okay, uh, 800 gram, red lead 800 gram and raw linseed oil और लैनोलिन 1 लीटर। ये जनरल रेशियो रहता है, जितना क्वांटिटी चाहिए वो उसी हिसाब से चेंज होते जाता है proportion. This paste was developed as a own dressing fungicide, ठीक है, जैसे आपका कहीं पर भी मान लो फंगल इन्फेक्शन हुआ तो जैसे आप कोई ऑइंटमेंट लगाते हो बिल्कुल वैसे उसी तरह इसको अप्लाई किया जाता है। To be applied to pruned parts of pears, apples and peaches for the control of the diseases such as stem black, stem brown, pink disease, stem canker of apples and pears and collar rot of apples, peaches, apricots and plums. ठीक है, तो मोस्टली इन्हीं डिजीजेस के लिए यूज किया जाता है। ओके, चलो next, the first disease forecasting system in plant pathology was developed for grape vine downy mildew Plasmopara viticola in the year dash. आपको यहाँ पे ईयर पूछा है, लेकिन एग्जाम में ईयर की जगह आपको लेट्स से कॉमन नेम पूछ सकता है, ठीक है, या फिर आपको ये पूछ सकता है the first disease forecasting system in plant pathology was developed for dash, कौन से डिजीज के लिए डेवलप किया गया था, वो ज्यादा जनरली क्या आ, मतलब प्रोबेबल क्वेश्चन है, ठीक है। चौबटिया पेस्ट फ्रॉम चौबटिया उत्तराखंड।
Come on come on answer. 1913, absolutely correct, ठीक है। The largest animal cell is dash. भाई लार्जेस्ट एनिमल सेल क्या है? Ostrich, horse, monkey, duck, none of the above, मतलब फाउंड इन डैश। सर इस एंटोपैथो का क्या किया जाए इस टाइम पर? इस टाइम पर टेंशन ये मत सोचना कि मुझे नहीं आ रहा है या फिर ऐसे क्वेश्चन है जो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। जहां पर क्वेश्चन मिल रहा है, ओके, कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सोर्स मिल रहा है तो वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को याद करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। जैसे मैंने बताया भाई आपका आ, क्या बोलते हैं, कोई भी कॉन्सेप्ट को अपने तरीके से समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। अगर नहीं हो रहा है तो इस टाइम पे टेंशन, नर्वस होने की बजाय छोड़ दीजिए। मैं थोड़ा प्रैक्टिकली बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि अगर आप ये सोचोगे कि यार मैं पढ़ूंगा पढ़ूंगा सब कुछ पढ़ूंगा, ठीक है, मुझसे नहीं हो रहा है मैं क्या करूं, ठीक है, तो फिर आप परेशान हो, ठीक है। परेशान होने से बेटर है तीन चार दिन बचे हैं एग्जाम के लिए, परेशान नहीं होना है, नहीं हो रहा है जाने दो, ठीक है। अब इस स्टेज पे कर भी नहीं सकते हो कुछ, ठीक है, उल्टा कंफ्यूज हो गए, पुरानी चीजें और खराब होंगी, ठीक है। शुतुरमुर्ग का अंडा, very good. So the egg of the ostrich is the largest animal cell. भाई क्लास अच्छा लगा हो तो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट रहेगा, सेशन को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। रोज नौ बजे और दस बजे ये क्लास होता है, एग्जाम तक हम लोग इसको करेंगे, ठीक है, और एग्जाम के दिन एनालिसिस भी करेंगे, ठीक है, तो जरूर आइएगा एग्जाम के बाद, ओके। तो till then guys take care, bye bye, stay safe. ये रहा आपका ऑस्ट्रिच, ठीक है, एंड IBPS AFO का टेस्ट सीरीज है और जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है फाउंडेशन बैच। जो लोग नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, फोर्टीन फरवरी से ये फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है, जो कि एक प्री प्लस मेंस का बैच है, ठीक है। इसमें पहले आपके मेंस के सब्जेक्ट स्टार्ट होंगे, फिर आप फिर आपके प्री के सब्जेक्ट स्टार्ट होंगे, ठीक है। एनरोल करने के लिए आपको करना क्या है, सिंपली Adda247 का मोबाइल एप्लीकेशन ओपन कीजिए, वहां पर ऊपर कैटेगरी में एग्रीकल्चर सिलेक्ट कीजिए, IBPS AFO आपको दिख जाएगा, ओपन कीजिए, आपको ये बैच दिख जाएगा, ठीक है। आ, इसमें एनरोल करने के लिए बाय now पे जाइए और यहाँ पर कूपन कोड यूज कीजिए Y291। जैसे आप अप्लाई करोगे 3219 होगा ये बैच। यहाँ पर कुछ कॉइन्स होंगे, जैसे ही आप कॉइन्स को कॉइन्स को टैप करोगे तो ये 3080 रुपीज का बैच हो जाएगा, ठीक है। चलो मिलते हैं भाई नेक्स्ट सेशन में, और 27 तारीख को आपका ऑल इंडिया मॉक होने वाला है, मैं अभी उसी के रिलेटेड बात करने जा रहा हूं, ठीक है। किस टाइप का क्वेश्चन सेट करेंगे, क्या करेंगे, सो उसको अटेम्प्ट जरूर कीजिएगा। That is a complete free of cost mock, plus आपको आपका रैंक वगैरह पता चलेगा तो ऑब्वियसली फायदा होगा, ठीक है। चलो thank you so much miss agriculturist, okay. चलो सो और uh, बहुत जल्दी हम लोग एक लोकेशन पे जाने वाले हैं और शायद वहां पे मिलेंगे भी, तो आसपास जितने भी स्टूडेंट्स होंगे मैं बताऊंगा उस लोकेशन के बारे में, ठीक है। So let's meet there, okay. उम्मीद करता हूं बहुत सारे स्टूडेंट्स जा जान पहचान वाले होंगे जो मिलेंगे, ठीक है। बहुत जल्दी रिवील करेंगे कि कहाँ पर आ, जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ठीक है। So till then take care sir. Thirteen February से शुरू करना था बैच अपेड़ा डे, कोई नहीं, फोर्टीन फरवरी वैलेंटाइंस डे पे स्टार्ट कर लेते हैं। प्यार मोहब्बत का दिन है, पढ़ाई से प्यार मोहब्बत करो, पहले क्या करियर सेट हो जाए फिर बाकी प्यार मोहब्बत करते रहना, राइट। चलो so let's go ahead and नहीं गो अहेड नहीं, यहीं पे रुकते हैं, ठीक है, और मिलेंगे हम लोग कल सुबह नौ बजे at the same time. Till then take care, bye bye, stay safe and don't forget to subscribe to agriculture Adda 24/7 and session अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। Bye bye.